पिछले वीडियो में हमने देखा कि खाना duodenum में ब्रेकडाउन किया जाता है। Duodenum से इसे स्मॉल इंटेस्टाइन के दूसरे हिस्से में भेजा जाता है, जिसे Jejunum कहते हैं, और स्मॉल इंटेस्टाइन के तीसरे हिस्से को Ileum कहा जाता है। हमने देखा कि बहुत सारा digestion duodenum में होता है, लेकिन Jejunum और Ileum में बहुत सारा ABSORPTION होता है। जी हाँ, बहुत थोड़ा digestion और बहुत सारा ABSORPTION. इस रीजन में खाना पूरी तरह से डाइजेस्ट किया जाता है और हमारा शरीर एब्जॉर्ब करने के लिए तैयार किया जाता है। लेकिन खाना यहाँ कैसे एब्जॉर्ब होता है, ये समझने के लिए खाना कैसे एब्जॉर्ब होता है हमें स्मॉल इंटेस्टाइन के क्रॉस सेक्शन को देखना होगा। इसे स्मॉल इंटेस्टाइन का एक छोटा सा हिस्सा माने, इस लंबे ट्यूब का एक छोटा सा हिस्सा। अब स्मॉल इंटेस्टाइन इस समय पर ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करना चाहता है। ये एब्जॉर्प्शन की क्षमता को बढ़ाना चाहता है और एब्जॉर्प्शन का रेट स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर के सरफेस एरिया पर निर्भर करता है। अगर सरफेस एरिया ज्यादा है तो ज्यादा न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब किए जाएंगे। आमतौर पर इस ट्यूब को देखने से हम इसके अंदर के स्मूथ सरफेस को सरफेस एरिया मान सकते हैं, है ना? लेकिन ये पूरी तरह से सही नहीं है। अब ट्यूब के अंदर के सरफेस पर उंगली जैसे कई प्रोजेक्शंस होते हैं जिसे वीलाई कहते हैं, जो सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं। एक्चुअल इमेज कुछ ऐसे दिखेगी। ये सभी छोटे विलाई सरफेस एरिया को काफी बढ़ा देते हैं। लेकिन सवाल यह है कि ये कैसे होता है? हम ये कैसे कह सकते हैं कि सरफेस एरिया बढ़ गया है? इसे समझने के लिए मान लीजिए कि स्मॉल इंटेस्टाइन कुछ ऐसे खुलेगा और एक रेक्टेंगुलर सरफेस जैसे दिखेगा। अगर यहां कोई वीलाई नहीं होते तो न्यूट्रिएंट्स इस सरफेस द्वारा एब्जॉर्ब किए जाते और ये इसका सरफेस एरिया होता। अब चलिए इसके सरफेस पर छोटे उंगली जैसे प्रोजेक्शंस ड्रॉ करते हैं। क्या सरफेस एरिया बढ़ता है? जी हाँ, बिल्कुल। ये जिस सरफेस एरिया पर खड़ा है ये सिर्फ इसके सर्कुलर बेस का एरिया है, लेकिन सरफेस एरिया जो एक्सपोज्ड है वो हर व्हीलस का कर्व्ड सरफेस एरिया है। तो उसी एरिया को खड़े रहने के लिए इस्तेमाल करते हुए वीलाई न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया को काफी बढ़ा देते हैं। इसके कारण न्यूट्रिएंट्स जल्दी एब्जॉर्ब हो जाते हैं और अनडाइजेस्टेड वेस्ट मटेरियल और पानी बच जाता है। याद रखिए कि वीलाई का digestion में कोई काम नहीं होता, ये सिर्फ न्यूट्रिएंट्स को जल्दी एब्जॉर्ब करने में मदद करते हैं। हमें व्हीलस के स्ट्रक्चर को डिटेल में समझने की जरूरत है। ये एक व्हीलस है। सरफेस एरिया और बढ़ाने के लिए हर व्हीलस पर छोटे प्रोजेक्शंस होते हैं और इन्हें माइक्रोवीलाई कहा जाता है। जी हाँ, माइक्रोवीलाई। जी हाँ, ये छोटे या माइक्रोवीलाई एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया को और बढ़ाते हैं। लेकिन क्या ये सरफेस एरिया को काफी हद तक बढ़ाएगा? ये एब्जॉर्प्शन के सरफेस के एरिया को लगभग आधे स्क्वायर मीटर से 200 स्क्वायर मीटर तक बढ़ा देता है। जी हाँ, एक पूरे टेनिस कोर्ट जितना।
अब हर वीलस के पास सेंट्रल लैक्टियल होता है। ये एक सेंट्रल लैक्टियल और कुछ नहीं, लेकिन लिम्फेटिक सिस्टम का एक प्रोजेक्शन है। ब्रेकडाउन हुए फैट पार्टिकल्स सेंट्रल लैक्टियल द्वारा एब्जॉर्ब किए जाते हैं और लिम्फेटिक सिस्टम में पास किए जाते हैं। लेकिन प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में आपका क्या कहना है? ये कैसे एब्जॉर्ब होते हैं? तो हर सेंट्रल लैक्टियल कैपिलरीज के एक नेटवर्क से घिरा हुआ है। ये ब्लड को वीलस की ओर लेकर जाते हैं और ब्लड को इससे दूर भी लेकर जाते हैं। चलिए हम इसे आपके लिए फिर से दोहराते हैं। हर वीलस में सेंट्रल लैक्टियल होता है और ये सेंट्रल लैक्टियल कैपिलरीज के एक नेटवर्क से घिरा हुआ है और ब्रेकडाउन हुए प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स ब्लड स्ट्रीम में एब्जॉर्ब किए जाते हैं सीधा इन कैपिलरीज में। फैट्स शरीर में सेंट्रल लैक्टियल द्वारा एब्जॉर्ब किए जाते हैं और प्रोटीन्स और कार्ब्स कैपिलरीज द्वारा एब्जॉर्ब किए जाते हैं। ये एक ओवरव्यू था कि स्मॉल इंटेस्टाइन कैसे काम करती है। डिओडेनम में बहुत सारा digestion होता है और Jejunum और Ileum में बहुत सारा एब्जॉर्प्शन होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन और कुछ नहीं, लेकिन एक ट्यूब है और खाना वीलाई द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है, जो कि इसके इनर सरफेस पर मौजूद होता है। अनडाइजेस्टेड खाना लार्ज इंटेस्टाइन में भेज दिया जाता है, जिसके बारे में हम अगले लेसन में सीखेंगे।